हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Yes Bank से रिलेटेड बहुत ही बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है, जिसका इम्पैक्ट भी आपको शेयर के प्राइस पर देखने को मिल गया है। हम यहाँ पे बात करेंगे 81 बॉन्ड से रिलेटेड बहुत ही बड़ी यहाँ पे न्यूज़ निकल के आ रही है, मैं आपको बताने वाला हूँ। और ये भी आपको बताऊँगा कि पहले जब ये न्यूज़ निकल के आई थी तब इसके शेयर प्राइस पे क्या इम्पैक्ट पड़ा था और अब इसके शेयर प्राइस पे क्या इम्पैक्ट पड़ा है और आने वाली ट्रेडिंग डेज में इसमें क्या-क्या इफेक्ट आ सकते हैं, क्योंकि डिसीजन बहुत ही बड़ा लिया गया है। तो इससे रिलेटेड हम यहाँ पे देखेंगे कि इसके शेयर प्राइस पे क्या इम्पैक्ट हो सकता है आने वाले टाइम में, और क्या अब यहाँ पे आपको बाइंग स्टार्ट करनी चाहिए या फिर होल्ड करना चाहिए या फिर अभी प्रॉफिट बुकिंग करके निकल जाना चाहिए। ये सारी स्ट्रेटजीज भी हम इस वीडियो के थ्रू ही जानने वाले हैं। आपसे एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को पूरा जरूर देखिए और अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम बात करते हैं आज के ट्रेडिंग सिनेरियो के बारे में Yes Bank के, फिर हम उस न्यूज़ के बारे में बात करेंगे और फिर मैं एक शेयर के बारे में बताऊंगा जो मैंने पिछली वीडियो में रिकमेंड किया था, उसमें भी कुछ काफ़ी बड़ी हलचल हुई है, वो भी हम डिस्कस करने वाले हैं। जैसे कि आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख पा रहे होगे, आज जो Yes Bank की क्लोजिंग हुई है तेरह रुपये पिचासी पैसे पर हुई है और इसमें थ्री पॉइंट सेवन फाइव मतलब तीन रुपये पचहत्तर पैसे की बड़ी उछाल देखने को मिली है। बहुत ही दिन हो गए थे जब से Yes Bank में कोई बड़ा मूवमेंट आपको देखने को नहीं मिल रहा था, लेकिन आज यहाँ पे आपको पाँच परसेंट तक का उछाल देखने को मिला था। लेकिन मार्केट क्लोजिंग टाइम पे से थोड़ा सा करेक्शन आया और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो three point eight five percent पे यहाँ पे आपको क्लोजिंग देखने को मिली है, जो कि काफ़ी अच्छी बात निकल के आती है ऐसे शेयर में जिसमें बहुत दिनों से काफ़ी कोई मूवमेंट देखने को नहीं मिल रहा था। ये जो मूवमेंट हुआ है, ये जो बड़ा मूवमेंट आपको देखने को मिला है, एक पर्टिकुलरली न्यूज़ की वजह से देखने को मिला है। मैं आपको वो न्यूज़ भी बताने वाला हूँ। इससे पहले हम थोड़ा सा अगर हम इसके ओपन हाई और लो के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है आज काफ़ी बड़ी फ्लक्चुएशन देखने को मिलेगी आपके इसके ओपन हाई और लो में, क्योंकि इसमें अचानक से एक जब न्यूज़ आई तब से इसमें एकदम से डिलीवरी परसेंटेज भी बढ़ी। जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे भी देख पा रहे होगे। ये मार्केट क्लोज होने से पहले की मैं थोड़ी सी पोजीशन शो कर रहा हूँ, जहाँ पे आपको बाइंग एंड सेलिंग की भी पोजीशन देखने को मिल रही है, ओवरऑल क्वांटिटी ट्रेडेड भी आपको देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल सिनेरियो आज Yes Bank के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने को मिला है। वहीं अगर हम बात करें जो न्यूज़ निकल के आ रही है उसके बारे में, तो मैं आपको डायरेक्टली यहाँ पे दिखा देता हूँ। जैसा कि आपको यहाँ पर स्क्रीन पर देखने को मिल रहा होगा, और ये जो न्यूज़ निकल के आ रही है 81 बॉन्ड से रिलेटेड है। पहले मैं आपको बता देता हूँ इसका पुराना सिनेरियो क्या था, फिर हम इस पर डिस्कस करते हैं।
पिछली बारी जब 81 बॉन्ड से रिलेटेड एक न्यूज़ निकल के आई थी, तब मैंने आपको वीडियो के थ्रू बताया भी था कि हमें ये नेगेटिव न्यूज़ की तरह नहीं लेना चाहिए, लेकिन बहुत सारे यूट्यूबर्स इस पर्टिकुलर न्यूज़ को यहाँ पे बहुत बड़ी नेगेटिव न्यूज़ बता रहे थे Yes bank के लिए। लेकिन मैंने आपको बताया था कि अभी हम इस पर कुछ भी डिसीजन नहीं ले सकते। उस टाइम पे सेबी ने Yes bank पे 25 करोड़ की पेनल्टी लगाई थी, लेकिन उस टाइम पे ये बिल्कुल भी क्लियर नहीं था कि इसमें Yes bank का कोई भी फॉल्ट है या फिर नहीं। लेकिन फिर भी मैंने आपको बोला था कि अभी कोर्ट का डिसीजन पेंडिंग है, तो अभी हमें इसे ना तो नेगेटिव ना ही पॉजिटिव बोलना चाहिए। लेकिन फिर भी बहुत सारे यूट्यूबर्स यहाँ पे इसको नेगेटिव न्यूज़ बता रहे थे। लेकिन अब यहाँ पर जो न्यूज़ निकल के आई है वो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि ट्रिब्यूनल ने जो सेबी के पेनल्टी लगाई गई थी Yes bank पे, उस पर स्टे का ऑर्डर दे दिया है। मतलब उन्होंने यहाँ पे सेबी से क्वेश्चन किया है कि आपने किस बेसिस पर इतनी बड़ी पेनल्टी जो Yes bank पर लगाई थी उसका बेसिस क्या है और इसके प्रूफ्स क्या है। तो उन्होंने जो यहाँ पे डिसीजन लिया है वो ये है कि अभी Yes bank को कोई भी पेनल्टी पे करने की ज़रूरत नहीं है और जब तक सेबी यहाँ पे पूरी तरीके से प्रूफ नहीं कर देगी कि इसमें Yes bank का कोई फॉल्ट निकल के आता है, तब तक ये 25 करोड़ की कोई भी पेनल्टी पे करने की नीड नहीं निकल के आई थी। बहुत ही बड़ी रिलीफ निकल के आई है Yes bank के लिए उस टाइम पर जब यहाँ पे इनके एनपीएस बढ़े हुए हैं, ओवरऑल परफॉर्मेंस अगर हम शेयर का देखें तो वो अच्छा नहीं कर रहा है। उस टाइम पर अगर ऐसी कोई पर्टिकुलर पॉजिटिव न्यूज़ निकल के आ जाती है तो उसका सीधा इम्पैक्ट आपको देखने को मिल जाता है। पहले यहाँ पे सेबी ने बताया था कि Yes bank ने अपने जो इन्वेस्टर्स हैं उनको इन्फॉर्म नहीं किया था, 81 बॉन्ड से पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं दी थी, उससे रिलेटेड फिर इन्होंने यहाँ पे पेनल्टी लगाई थी Yes bank पे 25 करोड़ की, और इनके जो एग्जीक्यूटिव्स हैं उन पे भी यहाँ पे आपको देखने को मिली थी कि अच्छी खासी पेनल्टी उन पे भी चार्ज की गई थी। तो अब वहीं पर सेबी से जवाब मांगा गया है विद इन फोर वीक्स, और अगर आप देखोगे जो इसका फाइनल डिसीजन लिया जाएगा थर्टी फर्स्ट जुलाई को लिया जाएगा, जो कि एक अच्छी खासी इंपॉर्टेंट डेट हो सकती है Yes bank के शेयर प्राइस के लिए भी, क्योंकि जब भी ऐसी कोई पर्टिकुलर डिसीजन आना होता है किसी पर्टिकुलर डेट पर, तो उस पर्टिकुलर डेट पर आपको बहुत बड़ी फ्लक्चुएशन देखने को मिलती है अगर हम कोई भी शेयर के बारे में बात करें, क्योंकि जो डिसीजन है वो पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको शेयर में मूवमेंट भी देखने को मिलता है। तो अब ये बात हो गई यहाँ पे ओवरऑल सिनेरियो के बारे में जो न्यूज़ निकल के आई थी और जो मूवमेंट आपने यहाँ पे देखा है। वहीं अगर हम इसके बॉलिंजर बैंड और जो कैंडल स्टिक पैटर्न है उसके बारे में बात करें तो आज इसके बॉलिंजर बैंड ने जो मीडियन लाइन है उसको कट कर दिया, जो कि एक बहुत ही अच्छा साइन है कि आने वाले टाइम में अगर इसमें परफॉर्मेंस सही रहता है तो ये शेयर आपको अच्छा रिटर्न या फिर अच्छा मूव दिखाते हुए दिख सकता है आने वाले कुछ ही टाइम में, क्योंकि अगर यहाँ पे जो कैंडल स्टिक्स बन रही थी कंसोलिडेट हो गई थी, लेकिन अब यहाँ पे आपको बड़ा मूवमेंट देखने को मिल गया है।
तो ओवरऑल अगर हम यहाँ पे बात करें Yes bank के बारे में, इसमें अगर ऐसी पॉजिटिव न्यूज़ आती रहती है तो ये शेयर अच्छा परफॉर्म करेगा शॉर्ट टर्म में भी। लेकिन अगर यहाँ पे लॉन्ग टर्म के बारे में बात करें, ईजिली आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो, बट शॉर्ट टर्म में फिर भी ये शेयर अभी काफ़ी ज़्यादा रिस्की है। अब हम यहाँ पे बात करते हैं जो मैंने एक शेयर आपको रिकमेंड किया हुआ था कल की वीडियो में, वो मैं आपको बता देता हूँ, उसका नाम है वरुण बेवरेजेस। उसमें कल आपको एक न्यूज़ मिली थी बोनस शेयर के बारे में, जिस पे अगर आपके पास दो शेयर्स हैं तो आपको एक बोनस शेयर कंपनी इशू करेगी। तो उससे रिलेटेड अगर आप देखोगे यहाँ पे आज इसमें भी अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला है, करीबन अट्ठारह रुपये आज ये शेयर बढ़ता हुआ दिखाई दिया है। कल ये जो शेयर है नौ सौ पचानवे रुपये के अराउंड क्लोजिंग थी, लेकिन आज इसकी जो क्लोजिंग है एक हज़ार दस के अराउंड देखने को मिलती है। तो अगर आप देख सकते हो, मैंने टारगेट्स भी बताए थे प्रीवियस वीडियो में, इसमें भी बता देता हूँ। जो इसके टारगेट्स निकल के आ रहे थे वो करीबन बारह सौ रुपये के टारगेट्स दिए थे एक्सिस सिक्योरिटीज़ और आईसीआईसीआई डायरेक्ट दोनों ने ही। और ये काफ़ी शॉर्ट टर्म के टारगेट्स हैं, मतलब अगर आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हो तो आप अपनी रिकमेंडेशन, अपनी रिसर्च को देख सकते हो, कंसीडर कर सकते हो, क्योंकि टारगेट्स काफ़ी अच्छे निकल के आ रहे हैं। फंडामेंटली भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग शेयर दिखाई देता है। और अब जैसे कि इसमें बोनस भी मिलने वाला है, जिसमें आपको एक पर्टिकुलर डेट भी मेंशन करी थी मैंने अपनी लास्ट वीडियो में, उससे पहले अगर आप रजिस्टर कर लेते हो, मतलब अगर इसमें बाइंग कर लेते हो तो आप भी एलिजिबल हो जाओगे बोनस शेयर के लिए। अगर आपको वो डेट के बारे में पता करना है, आप मेरी प्रीवियस वीडियो जाके देख सकते हो, जिसमें मैंने अच्छे से मेंशन किया हुआ है, पूरी इसकी न्यूज़ जो निकल के आ रही थी वो कवर की है। तो मैंने यहाँ पे आपको Yes bank और वरुण बेवरेजेस दोनों शेयर के बारे में बता दिया है। अब ये आपको डिसाइड करना है कि आपको इसमें पोजीशन लेनी है या नहीं। मेरा काम बस आपको इन्फॉर्मेशन देना है। तो I hope आपको वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें ताकि यूट्यूब इसको प्रमोट करे। और अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिए। धन्यवाद।